Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 का आपका जो बचा हुआ पार्ट था वह, ठीक है। अब सी की हम बात करेंगे। यहाँ पर आपको A B C D E F दे रखे हैं, तो उनमें से हमने अब तक ए और बी की बात की है। अब हम बात करेंगे आपका जो बचा हुआ रिमेनिंग पार्ट है सी, ठीक है, जिसमें पूछ रहा है मैलेकाइट ग्रीन का। ये सभी आपके क्या है, डाइज हैं। क्या हम पढ़ रहे हैं, डाइज, ठीक है, डाई पढ़ रहे हैं या रंजक। तो अब तक हमने ए और बी दो को पढ़ लिया है, ठीक है, ए और बी हमने दो डाई आपके पढ़ लिए हैं, ठीक है। कौन कौन से आपका, मेथिल ऑरेंज और कॉन्गो रेड, ठीक है, मेथिल ऑरेंज और आपका कॉन्गो रेड यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे कि मैलेकाइट ग्रीन क्या होता है, मैलेकाइट ग्रीन, ठीक है, इसका सिंथेसाइज कैसे किया जाता है, इसको बनाया कैसे जाता है और ये है क्या, ठीक है, इसके उपयोग क्या है, ये हमसे पूछा गया है। तो इसकी हम बात करते हैं मैलेकाइट ग्रीन। कह रहा है बेंजल्डिहाइड की डाईमेथिल एनिलीन के साथ अनुपात क्या होगा, वन रेशियो टू अनुपात में सांद्र H two S O four या जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर एक ल्यूको क्या मिलता है, ल्यूको बेस प्राप्त होता है। भाई क्या प्राप्त होगा आपको, एक ल्यूको बेस प्राप्त होगा, लेकिन कब, जब हमने क्या करना है, बेंजल्डिहाइड लेनी है। क्या लेनी है, बेंजल्डिहाइड प्लस आपका क्या होगा, डाईमेथिल एनिलीन, क्या होगा, डाईमेथाइल एनिलीन, इनकी रिएक्शन करनी है। अनुपात क्या रहेगा दोनों का, वन रेशियो टू, ठीक है। तो एक क्या होगा आपका, एक जो है मॉलिक्यूल होगा आपका बेंजल्डिहाइड का, दो मॉलिक्यूल किसके होंगे आपके, मेथिल मैथिल डाईमेथिल एनिलीन के, ठीक है। तो ये हो गया वन रेशियो टू। एक हमें क्या लेना है, बेंजल्डिहाइड, और दो हमें डाईमेथिल एनिलीन लेने हैं। इनको क्या करना है, सांद्र H two S O four की उपस्थिति में या जिंक क्लोराइड, इनमें से आप कोई ले सकते हो, की उपस्थिति में 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करोगे इन दोनों को, ठीक है, किसको, बेंजल्डिहाइड को और डायमेथिल एनिलीन को। उपस्थिति किसकी होगी, H two S O four या जिंक क्लोराइड। जब इनको 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक हम गर्म करेंगे तो जो हमें मिलेगा वो क्या होगा, एक ल्यूको क्या होगा, सॉरी यहाँ पर लाइट थोड़ा दिक्कत कर रही है, तो आपको मिलेगा एक ल्यूको बेस प्राप्त होगा। क्या होगा, एक ल्यूको बेस जो है यहाँ पर अब प्राप्त होगा 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर। अब देखो ल्यूको बेस का क्या करना है, कह रहा है ल्यूको बेस का एसिटिक अम्ल क्या होगा आपका, एसिटिक एसिड और आपका HCl की उपस्थिति में, किसमें, एसिटिक एसिड और HCl की उपस्थिति में आपका PbO2, ठीक है, जो कि क्या है आपका लेड ऑक्साइड या MnO2, लेड MnO2, ठीक है, मैग्नीशियम ऑक्साइड द्वारा, मैग्नीज ऑक्साइड द्वारा ऑक्सीकरण कराने पर एक रंगहीन कार्बनिक कार्बोनिल बेस, कार्बिनॉल बेस यौगिक बनता है, ठीक है। अब देखो क्या होगा, हमने क्या बनाया, पहले हमारा बना ल्यूकोबेस, ठीक है, सबसे पहले ल्यूकोबेस बन गया आपका। अब इसी ल्यूकोबेस को एसिटिक एसिड के साथ, ठीक है, एसिटिक एसिड व HCl की उपस्थिति में क्या करना है, पीबी लेड ऑक्साइड और MnO2, ठीक है, के द्वारा ऑक्सीकरण कराने पर एक रंगहीन कार्बिनॉल बेस बनता है। कैसा बनता है, रंगहीन, यानी कि कलरलेस, ठीक है, जो HCl अम्ल के साथ अभिक्रिया कराने पर मैलेकाइट ग्रीन देता है। अब जो आपका एक रंगहीन यौगिक बनेगा कार्बिनॉल बेस, इसकी रिएक्शन हम दोबारा करा देंगे किसके साथ में, HCl के साथ में, और क्या मिलेगा यहाँ से, यहाँ से आपको मैलेकाइट ग्रीन जो है मिल जाएगा, ठीक है, समझ आ गया। चलिए देखते हैं इसकी सिंथेसिस। भाई क्या है आपका बेंजल्डिहाइड और डाईमेथिल एनिलीन। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि बेंजल्डिहाइड दे रखा है जिसका हमें कितना लेना था, वन मोल या वन मॉलिक्यूल लेना था। दूसरा आपका क्या है, डाईमेथिल एनिलीन, जिसके हमें दो मॉलिक्यूल लेने हैं, ठीक है। तो डाईमेथिल एनिलीन और आपका क्या हो जाएगा, बेंजल्डिहाइड। तो ये आपका हो गया डाईमेथिल एनिलीन, ठीक है, दो मॉलिक्यूल इसके लेने हैं। अब इन दोनों की रिएक्शन करानी है, ठीक है, बेंजल्डिहाइड और डाईमेथिल एनिलीन। अब यहाँ पर बेंजल्डिहाइड का जो सी डबल बॉन्ड ओ और इससे लगा हुआ कार्बन, ठीक है, कार्बन से लगा हुआ जो आपका हाइड्रोजन होगा दोनों बेंजीन रिंग पे, ठीक है, वो हाइड्रोजन और इससे पहले वाले बेंजीन से लगा हुआ ऑक्सीजन, ये दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन के साथ में क्या बना लेंगे, जल का फॉर्मेशन कर लेंगे, यानी कि यहाँ से आपका H2O बाहर निकल जाएगा, ठीक है, क्या निकल जाएगा आपका H2O, ठीक है, यहाँ से क्या निकल जाएगा आपका माइनस एच टू ओ। प्रेजेंस किसकी होगी आपकी, जिंक क्लोराइड और H two S O four, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा होगा आपका Z N C L two लिखा होगा और आपका H two S O four लिखा होगा, ठीक है। इन दोनों की उपस्थिति में क्या कर देना है हमें, बेंजल्डिहाइड प्लस डाईमेथिल एनिलीन के दो मॉलिक्यूल को रिएक्ट करेंगे, H2O बाहर निकलेगा और ये आपस में एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे। किस तरह से लिंक होंगे आप एक दूसरे से देखो, तो कुछ इस तरह की संरचना जो है आपको प्राप्त होगी। भाई इस तरह की संरचना जो है आपको यहाँ से प्राप्त होगी, यानी कि इस वाले कार्बन से जो आपका ऑक्सीजन लगा हुआ था वो इन दोनों हाइड्रोजन के साथ में बाहर निकल गया और इसी कार्बन से आपका एक मेथिल एनिलीन ये जुड़ गया, एक एनिलीन ये जुड़ गया, तो क्या हो गया आपका डाई मेथिल एनिलीन, ठीक है, क्या हो गया आपका डाई मेथिल एनिलीन के दो मॉलिक्यूल, ठीक। अब ये जो बना ये था आपका ल्यूकोबेस, क्या बना था भाई, ल्यूकोबेस बना था, ठीक है। इसको हमने 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया था, कितने पर, 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया था, माइनस एच टू जो यहाँ से बाहर निकल गया। अब ये जो आपको मिला है इसका क्या करते हैं, एसिटिक एसिड, किसकी उपस्थिति में आपका एसिटिक एसिड और क्या होगा lead oxide plus H C L, lead oxide की उपस्थिति में acetic acid plus H C L के साथ में इसकी रिएक्शन करा देते हैं, कहने का मतलब ये है। अब देखो जब इनकी आपस में रिएक्शन होती है तो बनता क्या है भाई देख लो।
अब इसकी जब हम रिएक्शन करा दें ऑक्सीडेशन, ठीक है, ये क्या है आपका लेड ऑक्साइड या एम एन ओ टू हो सकता है, यहाँ पर इसकी जगह पे क्या हो सकता है एम एन ओ टू। ये दोनों क्या है आपके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। ये क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन कर देते हैं, खुद का तो इनका रिडक्शन हो जाएगा लेकिन दूसरे पदार्थ का ऑक्सीडेशन कर देते हैं, ठीक है। ये बात ध्यान रखना है कि जो भी आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा या ऑक्सीकारक अपचायक जो आपका पदार्थ होगा वो दूसरे का तो ऑक्सीकरण और अपचयन कर देगा, लेकिन खुद में उसका उल्टा हो जाएगा। जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होगा उसका क्या होगा, अपचयन होगा, दूसरे का अपचयन करेगा उसका क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा, ठीक है। ये, ये याद रखनी है। तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये इसका ऑक्सीडेशन करेंगे लेकिन इनका खुद का क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। खुद का क्या हो जाएगा, रिडक्शन, यानी कि ऑक्सीजन का निकलना क्या कहलाता है, रिडक्शन, ऑक्सीजन का जुड़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन, ठीक है। हाइड्रोजन का निकलना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाता है, रिडक्शन। तो यहाँ पर इसमें क्या है भाई, हाइड्रो ओ एच ग्रुप लग रहा है भाई। इस वाले कार्बन से क्या था, पहले केवल हाइड्रोजन लगा हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर हाइड्रोजन, अब क्या लग गया भाई इस पे ओ एच, यानी कि ऑक्सीजन आके इसमें जुड़ रहा है, ऑक्सीजन जुड़ता है उसका क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। तो इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, इनमें ओ एच आके इसमें आपका लग रहा है, ऑक्सीजन लग रहा है आपके, ठीक है, वो तो पहले से ही था, और बाकी आपका जो ग्रुप लगे हुए हैं वो आपके ज्यों के त्यों हैं, ठीक है, डाई मेथिल एनिलीन। और आपका ये जो आपका बनेगा ये क्या था आपका कार्बिनॉल बेस था, क्या था, कार्बिनॉल बेस। अब कार्बिनॉल बेस की रिएक्शन हम दोबारा एच सी एल के साथ करा देते हैं भाई, किसके साथ, जो आपका कार्बिनॉल बेस बनता है उसकी रिएक्शन आप एच सी एल के साथ में कराएँगे तो क्या बनेगा भाई, कार्बिनॉल बेस। एच सी एल के साथ इसकी रिएक्शन कराओगे तो होगा क्या, इस वाले नाइट्रोजन पे जो आपका लोन पेयर प्रेजेंट है, क्या है, जो लोन पेयर आपका प्रेजेंट रहता है नाइट्रोजन पे, वो क्या करेगा, अब इनकी बॉन्ड शिफ्टिंग होगी, ये लोन पेयर कुछ इधर आएँगे और ये वाला बॉन्ड यहाँ टूट जाएगा और ये बॉन्ड आपका यहाँ टूट जाएगा और ये बॉन्ड जो है आपका एच टू ओ वाला ये क्या हो जाएगा आपका बाहर निकल जाएगा एच टू ओ। तो यहाँ पर जो हमने एच सी एल लिया था वो आपका यहाँ पर जो है यूज होगा, ठीक है, एच सी एल आपका यहाँ पर यूज होगा किस तरह से, जो एच सी एल लिया था उसका सी एल आपका कहाँ पर आ जाएगा, कुछ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, सी एल आपका कुछ यहाँ पे इस तरह से जो है लग जाएगा आपका जाके, और यहाँ से ये जो बॉन्ड है ये सब के नाइट्रोजन के और कार्बन के बीच में आपका दो बॉन्ड बन जाएँगे, ठीक है, नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में आपके दो बॉन्ड बन जाएँगे, ये वाला बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पर एक नया बॉन्ड बन जाएगा, ये बॉन्ड टूटेगा और यहाँ पर एक नया बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, और ये वाला बॉन्ड जो है ये वाला पूरा आपका जो है यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक। तो होगा क्या, यानी कि इस वाले कार्बन और इस वाले कार्बन के बीच में आपका डबल बॉन्ड बनेगा, इसके बीच में आपका डबल बॉन्ड बनेगा और यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका डबल बॉन्ड बनेगा, ठीक है। और बचा हुआ जो एच सी एल होगा वो कहाँ लग जाएगा आपका नाइट्रोजन, जो एन एच, जो सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है उससे आपका लग जाएगा। तो किस तरह से लगेगा देखो, ये देखो, यानी कि यहाँ पर बॉन्ड बन गया। भाई देखो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच, कार्बन और कार्बन के बीच में, इसके बीच में बॉन्ड बन गया आपका एक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक बॉन्ड बन गया आपका डबल बॉन्ड, उसके बाद एक यहाँ पर बन जाएगा आपका डबल बॉन्ड, यहाँ पर डबल बॉन्ड। तो इस पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज। जब इस पे प्लस का आएगा नाइट्रोजन पे तो साथ में क्या आ जाएगा, सी एल माइनस भी इसी से आके आपका जुड़ जाएगा, ठीक है। सी एल माइनस भी आपका इससे आके जुड़ जाएगा। और यहाँ पर जो आपका ओ एच लगा हुआ था, पहले क्या था इस पर ओ एच ही तो लगा हुआ था, और जो आपका हमने एच सी एल डाला है उसका सी एल माइनस और एच प्लस, ये जो एच प्लस है ये जाएगा यहाँ पर क्या बना लेगा, एच ओ एच, यानी कि एच टू ओ, और ये पहले एक बॉन्ड से जुड़ा हुआ है तो इस पे कैसा आ जाएगा, प्लस का, इसलिए कैसा आ गया इस पे प्लस का चार्ज आ गया, ठीक है, एच टू ओ प्लस। अब ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है लेके बाहर निकल जाएगा, ठीक, और एच टू ओ की फॉर्म में क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। इसमें एच टू ओ बाहर निकल रहा है और एच सी एल क्या है, जहाँ प्लस का लगा है मतलब कि जो एच सी एल है वो इसमें प्रयुक्त हुआ है, एच सी एल प्रयुक्त हुआ और एच टू ओ यहाँ से बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो ये आपकी जो संरचना बनेगी वो कुछ इस तरह से जो है आपकी संरचना बन जाएगी। अच्छा, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड और यहाँ डबल बॉन्ड और यहाँ नाइट्रोजन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड। अब ये देखो जो नाइट्रोजन है ये कितने बॉन्ड बना रहा है, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड और एक और दो इससे क्या लगे हुए हैं, दो इससे आपके मैथिल ग्रुप लगे हुए हैं। दो बॉन्ड तो कार्बन के साथ बना रहा है और दो आपके इससे क्या लगे हुए हैं, C H three C H three लगे हुए हैं, C H three C H three लगे हुए हैं। तो ये क्या बना लेगा, प्लस का चार्ज इस पर जो है जनरेट हो जाएगा या प्लस का चार्ज जो है इस पर आ जाएगा, ठीक। और इधर आपका जो है यहाँ पर जो आपका सेम है एन सी एच थ्री का whole twice, N C H three का होल ट्वाइस, तो ये बन जाएगा आपका जो है फाइनली प्रोडक्ट आपका बनेगा। इसी को हम कहते हैं मैलेकाइट ग्रीन। क्या कहते हैं, मैलेकाइट ग्रीन के नाम से जानते हैं इसको, ठीक है। तो ये जो आपका बनेगा ये कहलाएगा आपका मैलेकाइट, मैलेकाइट ग्रीन। क्या कहलाता है, मैलेकाइट ग्रीन कहलाता है, ठीक है। सिंथेसिस समझ में आ गई होगी। कुछ इसके गुण है, दो तीन गुण है, उनको हम देख लेते हैं, ठीक है। कुछ इसके उपयोग और गुण दे रखे हैं। तो गुण अगर हम पहले प्रॉपर्टीज की बात करें तो प्रॉपर्टीज नंबर इसकी क्या कहती है, गुण प्रॉपर्टीज किसकी, मैलेकाइट, ठीक है, मैलेकाइट। पहला प्रॉपर्टीज कह रहा है इसका रंग चमकीला हरा होता है। कैसा होता है भाई, मैलेकाइट ग्रीन है तो रंग कैसा होगा, ग्रीन होगा, तो कैसा होता है, हरा और चमकीला, ठीक है, कैसा, हरा और चमकीला। दूसरा कह रहा है सोडियम बाइसल्फाइड, क्या, सोडियम बाइसल्फाइड से अपचयन कराने पर रंगहीन ल्यूकोबेस बनाता है। जब इसका ये जो आपका बना है सोडियम बाइसल्फेट के साथ इसका अपचयन अगर आप कर दोगे तो रंगहीन ल्यूकोबेस बनाएगा, जो ऊपर बना था ल्यूकोबेस, रंगहीन ल्यूकोबेस का निर्माण ये कर देगा। यूजेस की बात कर लेते हैं, दो तीन यूज दे रखे हैं, एक एक करके देख लो। जो आपका मैलेकाइट ग्रीन है उसका यूज क्या है? नंबर एक कह रहा सिल्क, ऊन, जूट तथा कपड़े को सीधे रंगने में, ठीक है, यानी कि सिल्क हो गया, ऊन हो गया, जूट हो गया, कपड़ा हो गया, इससे हम डायरेक्ट जो है इसको कलर कर सकते हैं, ठीक है। मैलेकाइट ग्रीन से डायरेक्ट इनको जो है कलर किया जाता है और इसमें चमड़ा भी जो है आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है। खैर ये एक प्रकार का डाई है जो सिल्क, ऊन, जूट तथा चमड़े को सीधे रंग से रंग देता है, ठीक है। डायरेक्ट इसका यूज हम कर सकते हैं, इसमें कुछ मिलाने की जरूरत नहीं है। दूसरा कह रहा रंग बंधन क्या है, मॉडरेट मॉड मॉर्डेंटिंग के बाद सूत रंगने में, पहले इसका मॉर्डेंटिंग किया जाता है, रंग बंधन किया जाता है, उसके बाद हम इससे कॉटन को रंगते हैं। लेकिन ये आपका सिल्क, जूट, ऊन, चमड़ा इनको सीधे रंग देते हैं। लेकिन यहाँ पर बात करें सूत या कॉटन की, तो कॉटन को हम तभी रंगते हैं पहले इसका रंग बंधन कर लिया जाता है। थर्ड आपका कह रहा है कवकों यानी कि फंजाई से संक्रमित पौधे पौधों के ऊतकों को रंगने में, जो आपके कुछ पौधे होते हैं जो आपके संक्रमित हो चुके होते हैं, कैसे हो चुके होते हैं, संक्रमित या इन्फेक्टेड हो सक हो चुके होते हैं, उन पौधों के ऊतकों को रंगने में भी आपका मैलेकाइट ग्रीन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, किसका, एमजी का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो था हमारा मैलेकाइट ग्रीन जो कि एक प्रकार का डाई था। सिंथेसिस कैसे होता है, इसका गुण क्या है, इसके उपयोग क्या है, इनको हमने देखा था। उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक कर दें और अपने साथियों तक जरूर पहुंचा दें वीडियो को। अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह की वीडियो मिलती रहेंगी आपको और अच्छी अच्छी, ठीक। और अगर आपको इससे बहुत ज़्यादा मटेरियल चाहिए तो इसकी एक साइट है W W dot paper hacker dot in पर जाकर आप सर्च कर सकते हो, वहाँ से आपको जो भी मैटर चाहिए मिल जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं अच्छा लगा होगा। बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video.